ने इस बताए है क्या राओट है कोश्यंट तू अश्य तो एक्जम्पलर रहे है यह क्या रहे है टैन ए प्लस अपॉन प्लस से के माइनस टैन ए यह चेक के लिए थे नहीं का क्वेश्चन तो नहीं है लास्ट वाल एक्सरसाइज में तो नहीं दिया हूँ है यह क्या है तो इसका मतलब दो सिच्वेशन है कि यह तो नीचे क्या है दारिस वन अपॉन साइन आ रहा है यह फिर यहां पर मुल्टिप्लिकेशन में कोई ऐसी वाली हो रही है ताकि उसके इसाब से हम कैल्कुलीट कर सके तो अगर यहां पर लेंगे तो यह हो जाएगा टैन ए वन अपॉन वन स्टॉरी हुँ हुम छा कि से के हो गया माइनस टैने है आप अपंह माइनस से कड क्या अब दोचीज़े या तो हम इसको सब्कु साइंद कॉसमें चेंज कर लें ता कि सान कॉसमें चेंज करके उनके वाद फाइनल वैजो निका ले यह यह पी है कि यहां पर वन प्लust एक वन minus second क्यों जाएगा 1 minus second square a हो जाएगा ठीक है और अब यह दाट विल गिव उस वाट 1 plus second square is equal to 10 square and 1 plus quad square is equal to cosec square a तो अगर 10 square a बन भी जाएगा तो फिर क्या ठीक है अगर यहां पर अगर यह तान स्कॉर एबन भी जाएगा तो यह तो इससे multiply होगा tan a second multiply होगा फिर it's better कि हम इसको sign cost में change कर लें upon 1 plus 1 upon cosec minus sine a upon cosec whole upon 1 minus 1 upon cosec अब देखो जब इसको solve करेंगे तो अभी जार से बात है यहां पर 1 plus cos a आएगा upon cosec और यह हो जाएगा sign a upon cosec और यह आएगा cos a अच्छा एक चीज़ियां पर आपको धियान देनी है यह क्या है cos a plus 1 आएगा और यह आजाएगा cos a minus 1 upon cosec और sin a upon cosec तो cosec cancel अब हमारे पास क्या गया sin a upon cosec plus 1 minus sin a upon cosec minus 1 अब देखो अब इसको जब लोगे तो आएगा cos a square a minus 1 और यह हो जाएगा sign cos a minus 1 minus sin a upon a plus 1 कि मुझे मुल्टिप्लाई करेंगा न कॉसे प्लस वन है तो कॉसे माइनस इससे मुल्टिप्लाई होगा cos a minus 1 है तो cos a plus 1 इससे मुल्टिप्लाई होगा ठीक है अब यहाँ पर क्या है अब देखो यह दोनों है इसको देखो ठीक है अब इसमें से sign यह sign होगा sign a common ले लोगे तो क्या बचेगा यहाँ पर बचेगा कॉसे माइनस 1 ठीक है माइनस साइन और यहाँ पर क्या बचेगा कॉसे प्लस वन ब्रैकेट में रहेगा ठीक है और यहाँ पर क्या जाएगा साइन स्कुर्ण थीटा पलस किया होता है?" साइन स्कुर्ण थीटा, is equal to 1 होता है, —' सभर मैंणस 1 पर जाएगा . यह हाँ जाएगा माइनस साइन स्कुर्ण एधरविगा, यह आ जाएगा , Not थीटा that is a आब देखो, साइन एव यह स्कुर्य कैंसल हो जाएगा समझ मैं अब उसके बाद अब यह बचा क्या कॉस ए माइनस वन माइनस कॉस ए माइनस वन अपॉन माइनस साइन ए ठीक है कॉस ए माइनस कैंसल या गया माइनस टू अपॉन माइनस साइन ए माइनस माइनस कैंसल वन अपॉन साइन ने क्या हो गया तू को से के पर फिल से उसको practice करें कहां पर खलती हुए थी कहां पर नहीं कर पाए तो उसको देखें इसलिए मनें कहीं पर अगर कुछ नहीं समय मैं तो sign a cost में change sign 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 cost में change कर दें ढूंत सब्सक्राइब क्योंकि कोई अडवांस लेवल का आपका नहीं आने वाला देखें जो NCRT में स्ट्राटेजीज हैं उसी पर बेस्ट क्वेशन साएंगे अजा जाओ जीवल कुषिए नहीं कि क्या चोड़स का ओन्ड़खनों में is кी कि अजिर्कॉर्णाइब करें शनमने युचिए ने को समय करको दो ने हैसा ने क्यां युचिए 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 था can झाल झाल और नेक्स क्या है, टैन ए की वैलू जा है, वो 3 बाइ 4 है, देन, साइने, अच्छा, प्रूफ करना है, साइने कॉस से, इस उकल टू 12 बाइ 25 कैसे, अब यहां पर इन्होंने क्वेशन फॉर्म चेंज किया, यह वही है, टैन ए दिया हुआ है 3 बाइ 4, तो पहले टैन ए से, य तो ओविसली, नेक्स क्या आजाएगा, लेकिन पहले आपको यह देखना पड़ेगा, तैन है, तो इसका मतलब क्या हो गया, यह तो सबसे पहले A बोल रहा है, तो A यहां पर आएगा, जो हम आंगल सेलेक्ट कर रहा है, टैक है, तो अब यह होगा P by B, तो पर्पेंडिकु आपको यह दिया हुआ है, बाकी रेशियो निकालो, अब यहां पर आपको इंडिरेक्ट ली बोल रहा है कि यह प्रूफ करो, मतलब आपको यह, अब समझ में आ गया, कि साइने कॉसे ही निकालना है, तो साइने क्या हो जाएगा, तो इस पर्पेंडिकुलर अपन हैप्रिन तो दारिस्ट हिस्ट्री ओए फाइफ इंटो और वाइफ वाइफ और वाइफ गया, चट्राव कैंजे लिखना हुए तो लिखना है, बिना उसके कैसे बई त्री बायू थोड़ी है, रेशियो दिया हुए ना, जो यह तो ऐसी क्या करेंगे जो एसे अटिया हुए, दिया variable जोड़ते हैं ठीक है मतलब variable मतलब कि constant यहाँ पर के दोनों में सेम रहे गए अब नेक्स क्या है root 3 plus 1 okay that is 3 minus 430 is equal to tan cube 60 minus 2 sin 60 अब यहाँ पर values ही निकालने हैं तो पहले LHS ले लेते हैं तो यह क्यों हो जाएगा root 3 plus 1 okay 3 minus अब कॉट 30 क्यों होगा कॉट 30 1030 क्यों होगा कि यह हो जाएगा root 3 अब यहाँ पर multiply कर दो root 3 into 3 यह हो जाएगा 3 root 3 root 3 into minus root 3 minus 3 1 into 3 plus 3 1 into minus root 3 minus root 3 यह cancel तो 3 root 3 minus root 3 2 root 3 हो जाएगा अब RHS पर आ जाते हैं पर 3 root 3 minus root 3 3 a minus a कितना होगा तो 3 root 3 minus root 3 कितना होगा simple अब यहाँ पर क्या होगा 1060 1060 क्या होगा root 3 का क्यूब minus 2 into sin 60 sin 60 क्या होता है यह values ही नियाद रहेंगी तब तो घलत हो गई होगा अब यहाँ root 3 का क्यूब है 3 तीन बार multiply हो रहा है तो root 3 into root 3 into root 3 root 3 into root 3 3 root 3 हो गया यह और यह 2 2 cancel minus root 3 आ गया 2 root 3 proof हो गया यहाँ पर values और calculation है जिसके विज़े से answer नहीं आ रहें तो इसलिए प्रैक्टिस और ज़रूरत है और बताएं हो गया हो गया कौ़्स हो